Hello everyone, welcome back to another video. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे से होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ प्याज से बनने वाले बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी नाश्ते की रेसिपी। इसको आप ब्रेकफास्ट में या फिर स्नैक्स में जब भी आपको हल्की फुल्की भूख सताए या फिर आपके घर पर कोई गेस्ट आए हों तो आप इनको झटपट बनाकर सर्व कर सकते हैं। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दें ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you. यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज को कट कर कर ले लिया है। इस तरीके से आपको काट लेना है, अच्छे से वॉश कर लेंगे, उसके बाद ही हम इनको यूज़ करेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर पाँच से छः हरी मिर्ची ली हैं जिनको बीच से काट लिया है। अब हम ले लेंगे एक बाउल और उसमें हम डालेंगे एक कप बेसन। बेसन मैंने पहले से ही छान कर रखा हुआ था। आप भी बेसन को पहले छान लें और उसके बाद ही यूज़ करें। अब हम बेसन में ऐड करेंगे मसाले, जिसमें मैंने लिया है वन टीस्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून गरम मसाला, वन टेबल स्पून लाल मिर्च। लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ ही मैंने लिया है भुना हुआ जीरा पाउडर वन टीस्पून, हाफ टी स्पून लिया है मैंने काली मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून ही मैंने चाट मसाला लिया है। टेस्ट अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे और अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका एक स्मूथ बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे, जैसा कि हम ब्रेड पकोड़े के लिए तैयार करते हैं। पानी एक साथ नहीं ऐड करना है, पानी को धीरे-धीरे करके ही ऐड करें और इसको चलाते हुए इसका एक स्मूथ बैटर बनाकर तैयार कर लें। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल इसी तरह की कंसिस्टेंसी हमें इसकी चाहिए, ना ही ज़्यादा थिक होना चाहिए और ना ही ज़्यादा लिक्विडी। तो आपको बिल्कुल इस तरह से इसको बनाकर तैयार कर लेना है। पाँच मिनट का रेस्ट देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं और अब हम इसमें ऐड करेंगे one tablespoon mustard oil या फिर जो भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ करते हैं वो ही आप यहाँ पर ऐड कर दीजिए। लेकिन जो ऑयल आप यूज़ कर रहे हैं वो हल्का सा गुनगुना होना चाहिए, ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए, बस हल्का सा गुनगुना। अब मैंने यहाँ तवे को गर्म होने के लिए रख दिया है और इसको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। मैं यहाँ पर नॉन स्टिक तवे का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप आयरन का तवा यूज़ कर रहे हैं तो आप उसको ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लें।
तो तवा गरम हो चुका है और हमने जो प्याज को काट कर रखा था, अब हम उसमें से एक एक पीस उठाएंगे और इस तरह से बैटर से कोट करके हम तवे पर रखते जाएंगे। तो आप समझ ही गए होंगे फ्रेंड्स, हम बना रहे हैं pyaj ke pakode, लेकिन बिल्कुल नए तरीके के पकोड़े हैं। आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर यूज़ कीजिएगा। मैं आपको इन्हें दो तरह से बनाना बताऊंगी। तो एक तरीका तो ये है, आप इनको ऐसे बना सकते हैं, अगर आप कम ऑयल में इनको बनाना चाहते हैं, आप थोड़े से हेल्थ कॉन्शियस हैं, तो आप यहाँ पर इस तरीके से पकोड़े बनाकर खा सकते हैं। बिल्कुल ही कम इसमें ऑयल यूज़ होगा, बल्कि बिल्कुल भी नहीं होगा। आप नॉन स्टिक पर आप इसको बिना ऑयल के भी बना सकते हैं। तो है ना एक हेल्दी रेसिपी, बिना ऑयल के हम पकोड़े खा सकते हैं। तो ये देखिए, एक साइड से पकोड़ा जो है वो सिक चुका है। अब हम इसको पलट देंगे दूसरी साइड से और दोनों साइड से अलटते पलटते हुए हम क्रिस्पी होने तक पकौड़ों को सेक लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पकोड़े सिक चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं। तो एक तरह के पकोड़े हमारे तैयार हैं। अब हम दूसरी तरह से भी बना लेते हैं। ऑयल को यहाँ पर मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। अब हम प्याज और हरी मिर्च को एक साथ इस तरह से बैटर से कोट करेंगे और ऑयल के अंदर फ्राई होने के लिए डाल देंगे। तो एक एक करके जितने एक बार में अच्छे से पकोड़े यहाँ पर आ जाएं उतने आपको ऐड करने हैं। एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है, वरना एक दूसरे से चिपक जाएंगे और ठीक से फूल नहीं पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने पकोड़े ऐड कर दिए हैं। अब मैं इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से क्रिस्पी होने तक अलटते पलटते हुए फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स, मीडियम ही रखेंगे आप गैस फ्लेम को। अगर आप हाई पर रखेंगे तो पकोड़े जो हैं वो जल जाएंगे और अगर आप लो पर रखते हैं तो पकोड़े जो हैं वो ज़्यादा ऑयल को सोक कर लेंगे, काफ़ी ऑयली ऑयली बनेंगे। तो यहाँ पर पकोड़े हमारे बनकर तैयार हैं। अब हम इनको एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेते हैं। टिश्यू पेपर पर पकोड़े निकालने से जो भी एक्स्ट्रा ऑयल पकौड़ों के अंदर होता है वो निकल जाता है। पकोड़े हैं तैयार, तो अब हम सर्व कर लेते हैं। पकौड़ों को हमने सर्व किया है हरी चटनी और लाल मीठी चटनी के साथ। तो फ्रेंड, आप भी पकौड़ों को बनाइए और इन्जॉय कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको दोनों तरीके में से कौन सा तरीका ज़्यादा पसंद आया या फिर आप किस तरह के पकोड़े बनाने और खाने पसंद करेंगे। आप इनको मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में या फिर स्नैक्स में शाम को चाय के साथ बनाकर खा सकते हैं। बच्चों को तो ये बहुत पसंद आते हैं। इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.